मेरीगोल्ड के पौधे से बार बार लगातार फ्लावरिंग लेने के लिए हमें कुछ ऐसे काम करने होंगे जिससे हमारे गार्डन में ये फूल लंबे समय तक बने रहें। अच्छी फ्लावरिंग के लिए लगातार आपके गार्डन में फूल बने रहें, इसके लिए कौन सी खाद डालें ये जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपके गार्डन में मेरीगोल्ड का प्लांट है और आप चाह रहे हैं कि आपके गार्डन में ये फूल मार्च अप्रैल तक बने रहें तो इस ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। तो आज की वीडियो में मैं ऐसे फर्टिलाइज़र के, के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आपके गार्डन में फूल काफ़ी लंबे समय तक बने रहेंगे और लगातार उसमें फ्लावरिंग होती रहेगी। और कुछ केयर टिप्स के बारे में बताऊंगी जिससे आपके प्लांट की ग्रोथ भी होती रहेगी और उसमें कलियां लगातार बनती रहेंगी। नमस्कार, मैं अनीता वर्मा आप सभी का स्वागत करती हूं अपने channel Kuhu's garden and blog में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, फरवरी का आधा महीना बीत गया है, आज सत्रह तारीख हो रही है। धूप भी काफ़ी तेज़ होने लगी है। ऐसे में सबसे पहले अपने पौधे को ऐसी जगह रखें जहाँ पे सिर्फ दो से तीन घंटे की धूप आती हो। सुबह की धूप पौधों के लिए बहुत अच्छी होती है और बहुत तेज़ भी नहीं होती है। इस टाइम काफ़ी तेज़ धूप निकलने लगी है, तो अपने प्लांट को ऐसी जगह रखिए जहाँ पे मॉर्निंग की धूप उनको मिल सके। इस टाइम धूप इतनी तेज़ होने लगी है कि आप पानी डालते हैं, सो मॉर्निंग में पानी डालते हैं पौधों में, तो अगले दिन मॉर्निंग में देखेंगे आपके सारे पौधे मुरझाए हुए नज़र आते हैं। तो सबसे पहला काम कीजिए, अपने पौधों को ऐसी जगह रखिए जहाँ पे मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की ही धूप आती हो। दोपहर की तेज़ धूप से अपने पौधों को बचा के रखना है। दूसरी टिप है, आपके पौधे में जो भी सूखी पत्तियाँ और सूखे फूल लगे हैं उनको हटाते रहिए। उनको हटाने से उसमें नई ग्रोथ बनती है और प्लांट बूशी होता है। तो इस तरह से आपके प्लांट में सूखी पत्ते या सूखे फूल, मेच्योर फूल लगे हैं तो उनको कट करके हटा दीजिए। इससे पौधे साफ़ सुथरे भी लग रहते हैं। और ये देखिए, मेरा मेरीगोल्ड का पौधा कितना साफ़ सुथरा और चमकीला सा नज़र आ रहा है, क्योंकि मैं इसमें सूखी पत्तियां और सूखे फूल नहीं रहने देती हूँ, मैं उनको अक्सर हटाती रहती हूँ। जो फूल मेच्योर हो जाते हैं आप चाहें तो उनको रख सकते हैं अगले साल के लिए, ये प्लांट उगाने के काम में आएंगे। अगले साल ठंडियों में आप इन फूलों के बीजों से फिर से पौधा उगा सकते हैं। और इस टाइम आप डालते हैं तो पौधा तो निकल आएगा, पर उस तरह से फ्लावरिंग नहीं होगी, इक्का दुक्का फूल ही आएंगे, क्योंकि ये सर्दियों के प्लांट हैं तो सर्दियों के प्लांट जो होते हैं वो सर्दियों में ही फ्लावरिंग करते हैं। तीसरी बात का आप ध्यान रखें कि मेरीगोल्ड के पौधे में ओवर वाटरिंग नहीं करनी चाहिए। जब आपके प्लांट की मिट्टी ड्राई हो जाए तभी उसमें पानी देना चाहिए। अगर आप उसकी ओवर वाटरिंग करते हैं तो आपका प्लांट की जो जड़ें हैं वो गल जाएंगे और आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा।
अच्छी फ्लावरिंग के लिए जब भी आपके प्लांट में कलियाँ बनना शुरू हों तो इसमें फास्फोरस और पोटेशियम युक्त खाद देनी चाहिए। ये फ्लावरिंग करने में बहुत मदद करता है। आज मैं अपने मैरीगोल्ड के पौधे को ऐसा फर्टिलाइज़र देने वाली हूँ जिससे हमारे पौधों में फास्फोरस और पोटेशियम की कमी को पूरा करेगा। आप देख सकते हैं मैंने मेरी गोल्ड के जो फूल हैं उनका साइज़ काफ़ी बड़ा है और ये लगभग तीन महीनों से लगातार फ्लावरिंग कर रहे हैं और काफ़ी कलियाँ बनी हुई हैं, लगातार इसमें फ्लावरिंग हो रही है। आज मैं अपने मैरीगोल्ड के पौधे में यूज़ करने वाली हूँ, ये है चकोतरा। तो इसकी जगह पे आप संतरे का यूज़ कर सकते हैं, कीनू का यूज़ कर सकते हैं। ये पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें फास्फोरस, मैग्नीशियम और पोटेशियम भरपूर मात्रा में है और इसमें
आयरन और विटामिन ए सी इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है।
इसमें विटामिन ए और सी मौजूद है। ये पौधों के लिए बहुत उपयोगी है। तो जितना इसमें जूस है उतना ही पानी डालूँगी और अपने ये प्लांट पे, अपने मैरीगोल्ड के प्लांट पे इसका इस्तेमाल करूँगी। एक पौधे के लिए एक चम्मच इसका जो रस है वो काफ़ी होता है। एक बार आप इसका यूज़ कीजिएगा, देखिएगा कितना अच्छा असर दिखाता है पौधों पे। तो चकोतरा तो सब कहीं नहीं मिल सकता है, तो इसके लिए आप मौसमी के जूस का यूज़ कर सकते हैं या फिर कीनू को का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे यहाँ इसका पेड़ लगा है इसलिए मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ। आप फल का यूज़ कर सकते हैं, मौसमी के जूस का, कीनू का या फिर संतरे का, और नींबू के रस का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पौधे के लिए एक चम्मच ये फर्टिलाइज़र काफ़ी होता है। आप भी एक बार इसका यूज़ करके देखिएगा। एक पौधे के लिए एक चम्मच पर्याप्त मात्रा में होता है। इसमें लगातार फ्लावरिंग आते रहेंगी। देखिए यहाँ पे मैंने एक एक चम्मच सभी पौधों में डाल दिया है। इसके इस्तेमाल से आपके प्लांट की चमक भी बढ़ेगी, शाइनिंग आएगी आपके फूलों में, आप देख सकते हैं। आज मैंने इसका इस्तेमाल किया है जूस निकाल के। वैसे तो मैं इसका फर्टिलाइज़र भी बनाती हूँ, उसकी वीडियो जल्द लाने वाली हूँ। किस तरह से चकोतरे का यूज़ करके मैं फंगिसाइड बनाती हूँ और अपने पौधों पे इस्तेमाल करती हूँ। तो आज के लिए इतना ही। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you for watching. Bye bye.